नमस्कार, आप सभी कवी के नियूस पर मैं हूँ आपके साथ चेतन पाथ है आपने कई बड़ी बड़ी मारतों देखी होंगी जिनमें आपको हर तरह की सहूलियत मिलेगी लेकिन आज हम आपको एक ऐसी ही बिल्डिंग के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें पूरा शेहर बसा हुआ है जी हाँ, ये इमारत अमेरिका के उत्री राज, अलास्का में इस्तित है जिसका नाम वीटियर है वीटियर के शेहर को वर्टिकल टाउन के नाम से जाना जाता है दुनिया में एक ऐसी इमारत है जहां आपको सब कुछ मिल जाएगा क्योंकि शेहर में सब कुछ अपलब्ध है उत्रान के लिए स्कूल, शॉपिंग मॉल, पुलिस स्टेशन या स्टीडियम इस बिल्डिंग में रहने वाले लोगों को किसी भी चीज के लिए बाहर जाने की कोई जरुवत नहीं है लंबच चेहर पूरी तरीके से पहाडियों से घिरा हुआ है आपको बता दे की पहले इस जगे का इस्तमाल अमेरिकी सेनिको द्वारा स्टॉप के रूप में किया जाता था यहां रुखते हुए सेनिको ने अलास्का के अंद्रूनी हिस्से में जाने की तैयारी की साल 1947 में अमेरिकी सेना ने अपने सेनिकों के लिए दो इमारतों का निर्मार्ण किया था 1964 में आए भायानक फूकम के कारण एक इमारत शतिगरस्ट था जिसके बाद इसे खाली कर यहां के आम नागरिकों को एक और इमारत सौप दी गई इसके बाद शहर के तमाम लोग इस इमारत में रहने लगी यह इमारत 14 मंजिला उची है और इसमें दो और तीन शेयनकक्षों के देड़ सो कमरे इसमें 214 से जादा लोग रहते हैं इमारत में रहने के लिए कमरे पहली मंजिल से शुरू होते हैं वहीं ग्राउंड फ्लोर पर अन्ने सभी सुवधाएं उपलब्द कराई गई हैं जिसमें पुलिस स्टेशन, अस्पताल, दुकाने, लॉंड्री, पोस्ट ऑफिस, प्लेरिया, होटेल, शॉपिंग मॉल और स्कूल शामिल है, इतना ही नहीं, इमारत के बेस्मेंट में चर्च भी बने हुई है, इस खबर में इतना ही, यह जानकारी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरू बताएगा, और ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए जुड़े रहें, वीके नियूस के साथ, द